Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है pankaj Chaudhary. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा seven segment display के बारे में। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि इसका नाम seven segment display क्यों पड़ा। देखिए, आपको यहाँ पे एट शो हो रहा होगा, यानी कि जैसे यहाँ पे आठ लिखा हुआ है, इसके अंदर इसका नाम छुपा हुआ है। देखिए यहाँ पे ऊपर की साइड देखोगे ये सारे के सारे अलग है। यहाँ पे one two three four five six seven, यहाँ पे सेवन है। अगर आप इसके यहाँ पे इसको डिवाइड करोगे एट को, तो इसके जो एक कट है यहाँ पे ये सेवन है, इसी की वजह से इसका नाम seven segment display हुआ है। लेकिन जो यहाँ पे नीचे की साइड पॉइंट है, इसको हम एट पॉइंट भी बोल सकते हैं, यानी कि ये यहाँ पे आठ के तरह यहाँ पे वर्क कर रहा है। लेकिन इसका नाम क्या है, seven segment, क्योंकि आठ के अंदर कितने डिवाइडेशन होते हैं यहाँ पे, सेवेंथ होते हैं। लेकिन यहाँ पे भी हम एक होता है जो कि यहाँ पे डॉट का काम करता है यहाँ पे। अब मैं आपको यहाँ पे इसके पिन के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे फाइव पिन होती है नीचे की साइड और ऊपर की साइड भी फाइव पिन होती है। और ये काम कैसे करती है, देखिए ये दो टाइप्स का होता है जो seven segment display होती है। Number one common anode, number second common cathode. जो मेरे हाथ में है ये है कॉमन कैथोड। देखिए ये काम कैसे करता है, जो हमारी ये थर्ड नंबर की जो पिन होती है ऊपर की साइड ये पांच है ना, इसमें जो बीच वाली सेंटर वाली जो होती है, आप इधर से काउंट करोगे तब भी थर्ड नंबर की आएगी, इधर से काउंट करोगे तब भी थर्ड नंबर की आएगी। तो आप यहाँ पे ऊपर की पिन को देख पा रहे होगे, इसमें जो ये सेंटर की पिन है और ये जो नीचे की सेंटर की पिन है, ये यहाँ पे शॉर्ट होती है आपस में। तो ये यहाँ पे नेगेटिव का वर्क करता है, यानी कि जब आप इसको बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर देते हो और जो बाकी की पिन है उसको आप पॉजिटिव दे देते हो, वो किसके अकॉर्डिंग देते हो कि आपको यहाँ पे डिस्प्ले पे क्या शो कराना है। यहाँ पे देखिए जो ये इसकी कोडिंग होती है, आपको यहाँ पे वन कैसे लिखना है, जीरो कैसे लिखना है, टू कैसे लिखना है, थ्री कैसे लिखना है, इसकी कोडिंग मैं आपको किसी अदर वीडियो में बता दूंगा। आप बस यहाँ पे बेसिक्स को समझिए। मैंने आपको बताया हमने इसका नाम seven segment display क्यों रखा है, और मैंने आपको पिन के बारे में बताया कि ये दो टाइप्स का हमारा seven segment display होता है, एनोड और कैथोड। और इसमें जो बीच की पिन होती है ये कैथोड है और ये नीचे की भी जो मेरे हाथ में है, लेकिन आप अदर भी यूज़ कर सकते हो, वो एनोड भी हो सकता है। ठीक है, तो I hope आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि seven segment display क्या है। Thank you friends for watching my.